आज एक और सनसनीखेज खुलासा हो रहा है। भगोड़ों का साथ, भगोड़ों का विकास, ये है मोदी जी का नारा। हर भगोड़े के हम और हर भगोड़ा हमारा। आपने कल देखा कि कैसे महंगे महंगे फ्लैट्स में महंगे महंगे जैकेट्स पहनने की घूम रहे थे नीरव मोदी जी लंदन की सड़कों पर। महंगे जैकेट पहनने का तो शौक किसी और को भी है, उनका भी नाम मोदी है। अब ये एक तीन दिन पहले आज से सात तारीख को लंदन में एक कंपनी बनाई गई। ये उसके कागजात हैं। This is the certificate of incorporation of a new company. The company is called Reh Ventures LLP, R E H, Reh Ventures LLP, limited liability partnership. तो इसके मालिक ये किसने बनाई? ये बनाई है मेहुल चौकसी ने 7 मार्च 2019 को, आज है 10 मार्च, तीन दिन पहले लंदन में कार्डिफ में इन्होंने ये अप्लाई किया। एड्रेस इन्होंने वहां प्रपोज्ड रजिस्टर्ड ऑफिस एड्रेस दिया है 7175 Shelton Street, Covent Garden, London. और उन्होंने अपना प्रिंसिपल एड्रेस, ये बड़ा महत्वपूर्ण, बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी है, प्रिंसिपल एड्रेस दिया मिलोनी जेम्स डीएमसीसी, जो गीतांजलि था अब उसका नाम मिलोनी है। Miloni Gems DMCC, three G Almas Tower, Jumeirah Lakes Towers, Dubai, United Arab Emirates. ये उन्होंने अपना प्रिंसिपल एड्रेस दिया। ये इसलिए महत्वपूर्ण है कि यूएई से हमारी प्रत्यर्पण की संधि है, we have an extradition treaty with UAE. तो जब वो स्वयं बता रहे हैं कि उनका ये प्रिंसिपल एड्रेस जुमेरा लेक टावर्स का है, दुबई का है, यूएई का है, भारत सरकार की एजेंसियां एंटीगुआ में क्यों एक्सट्रेडिशन की मांग कर रही हैं जहां से हमारी एक्सट्रेडिशन ट्रीटी ही नहीं है? ये प्रयास क्या हो रहे हैं उनको बचाने के? वो इसी कागज में आपको दिखेगा कि वो अपना एड्रेस जो परमानेंट, वो कहां के रहने वाले हैं, कहां के राष्ट्रीयता है, वो बेल्जियम की है। बेल्जियम से भी हमारा एक्सट्रेडिशन ट्रीटी है, प्रत्यर्पण संधि आपकी यूएई से है, उनका एड्रेस यूएई का है।
वो उनकी राष्ट्रीयता बेल्जियम की बताते हैं, आपकी प्रत्यर्पण संधि वहाँ भी है, लेकिन आपने वहाँ एक्सट्रेडिशन की कोई कार्रवाई नहीं की। जहाँ आप कर सकते हो बेल्जियम में, वहाँ आपने नहीं की। जहाँ आप कर सकते हो यूएई में, वहाँ आपने नहीं की। जहाँ आपकी संधि नहीं है एंटीगुआ में और जहाँ के वो रहने वाले नहीं है, वहाँ आपने कर दी। ये किसको मूर्ख बनाने की चेष्टा हो रही है? ये किसको बचाने की चेष्टा हो रही है? ये तो एकदम सब कुछ साफ हो जाता है इस एक जानकारी से। वो बता रहा है और बड़ी स्पष्ट तौर पे लंदन में खुलकर पब्लिक डोमेन में ये कागज ला रहा है, अपना एड्रेस बता रहा है। आपने तो कहा था आपने रेड कॉर्नर नोटिस इश्यू कर रखा है, लंदन में वो सरेआम कंपनी रजिस्टर करा रहा है। क्या आपको ब्रिटिश एजेंसीज ने, अथॉरिटीज ने इस, इसकी सूचना दी? और अगर नहीं दी तो ये तो बहुत बड़ा गंभीर विषय है।
जब मुल्क की जमहूरियत हो खतरे में,
जब मुल्क के आइन पर होने लगे हमले,
जब मजलूम मुसलमानों का किया जाए कत्ल,
जब जब सेक्युलर पार्टियाँ हो जाएँ खामोश,
जब मीडिया हो जाए सरकारी गुलाम,
तब कौन उठाएगा सवाल,
तब कौन उठाएगा आवाज,
तब कौन करेगा इंसाफ?
हम उठाएँगे हक की आवाज,
हम दिखाएँगे समाज का सच,
हम दिखाएँगे सरकार का सच।
तो देखते रहिए Minority Media Center पर
MMC News India.
तो आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हक की आवाज़ उठाने में हमारी मदद कीजिए। शुक्रिया।
आपकी कैसे आपके कूटनीतिक संबंध हैं कि आपको ब्रिटिश हुकूमत बता नहीं रही है? ये जानकारी हमारे और आपके पास आ गई, सरकारी एजेंसीज के पास नहीं आई। और अगर आपके पास ये जानकारी आई है, क्योंकि international प्रोटोकॉल्स होते हैं और ग्रेट ब्रिटेन भी एक जिम्मेदार देश माना जाता है, अगर आपके पास ये जानकारी आई तो उस जानकारी का आपने क्या किया? ये तो तुरंत अरेस्ट होना चाहिए। आप तो कहते हैं रेड कॉर्नर नोटिस है। आपकी गलती नंबर एक कि आपने उन देशों में प्रत्यर्पण की प्रक्रिया नहीं शुरू की जिन देशों का एड्रेस वो स्वयं बताता है। आपकी गलती नंबर दो, आपने ऐसे देश में प्रत्यर्पण की प्रक्रिया शुरू की जिसके साथ आपकी संधि ही नहीं है। मैं फिर से दोहराता हूँ, क्या आप हम सबको मूर्ख बना रहे हैं, जनता को मूर्ख बना रहे हैं, या आप इनको बचा रहे हैं? गलती नंबर तीन, रेड कॉर्नर नोटिस होने के बावजूद सरेआम कंपनियाँ बनाई जा रही हैं।
आज तो चुनाव की भी घोषणा होनी है। चुनाव की घोषणा होने से कुछ चार दिन पहले, तीन दिन पहले एक कंपनी जो कि एक शेल कंपनी है, it does not have a brick and mortar office, it's a shell company, England में बनाई जा रही है। आखिर ये मनी लॉन्ड्रिंग के लिए है, किस कारण से ये बनाई जा रही है, ये किसको लाभ पहुंचाया जा रहा है, कौन इनको बचा रहा है, क्या वही व्यक्ति इनको बचा रहा है जिस व्यक्ति को ये लाभ पहुंचाने की चेष्टा कर रहे हैं? आखिर वो महत्वपूर्ण, ताकतवर, शक्तिशाली व्यक्ति है कौन जो सरेआम इनको बचा रहा है? अब आपको मैंने उनकी तीन गलतियां बताई। मिलोनी जेम्स दुबई में, आपके तो यूएई से बड़े अच्छे संबंध हैं, आप तो अपनी पीठ थपथपाते रहते हैं उन संबंधों को लेकर। मिलोनी जेम्स सरेआम जुमेरा लेक टावर्स से अपना व्यापार चला रहा है, आपने क्या कार्रवाई करने की मांग की यूएई से? Did you ask for any action against Miloni Gems, which is running its operations from Dubai, from UAE, with a country with whom you, you claim you have very good diplomatic ties, and you keep patting your own back? The entire country saw you hugging the crown prince soon after Pulwama. अब अगर बिना ब्रिक मोटर का एक ऑफिस क्लेम करती हुई एक कंपनी अपने आप को रजिस्टर करा रही है, हमारा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो मोदी जी के राजनीतिक प्रतिद्वंदियों को तो आंख दिखाने में एक मिनट नहीं लगाता, और जो देश का इतना करोड़ों को लूट कर भाग गए उनके प्रति बड़ा रहमदिल है। क्या हमारे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को ये जानकारी नहीं है? क्या हमारी इंटेल एजेंसीज को ये जानकारी नहीं है? या जानकारी है लेकिन इनको चुप रहने को कहा गया? आप लुकआउट नोटिस, इंटरपोल का red corner notice, Modi government बार बार कहती है हमने मेहुल चौकसी के खिलाफ इंटरपोल को यह कर दिया, रेड कॉर्नर, लुकआउट, सारे तमाम नोटिस के बारे में बताते रहते हैं। फिर आपने जो, हमने आपकी पीठ थपथपाई, हमने भी कहा आपने अच्छा किया, क्रिश्चियन मिशेल को तो आप ले आए, वो किसी और देश का नागरिक था, कहीं और आपको पकड़ा, आपने उसको पकड़ लिया और ले आए, बड़ा अच्छा किया, इनका क्या हो रहा है? रेड कॉर्नर नोटिस है, लुकआउट नोटिस है, फिर भी वो कंपनी रजिस्टर करा देते हैं। कल ही आपने देखा नीरव मोदी भी घूम रहे हैं लंदन में। क्या ये एक कोइंसिडेंस है कि जिस दिन आपको नीरव मोदी दिख रहे हैं लंदन में, उसके एक दिन दो दिन पहले मेहुल चौकसी एक कंपनी रजिस्टर करा रहे हैं लंदन ही में, और पत्रकार हमें बता रहे हैं हमारी सरकारों को। होना उल्टा चाहिए, सरकार को बताना चाहिए पत्रकारों को कि हमने ये देखिए पकड़ लिया।
खैर, अब वो वक्त नहीं रहा कि इस सरकार से प्रश्न पूछे जाएं। अब उत्तर देने का वक्त आ गया है, जनता उत्तर देने वाली है इन, इन सरकारों को जिन्होंने ये हालत कर दी है। एक चीज हम और जानना चाहते हैं और बार-बार जानना चाहते हैं, मोदी सरकार कम से कम इतना बता दे जाने से पहले, you owe it to this country, क्या ब्रिटिश हुकूमत ने, क्या यूएई की एजेंसीज ने आपको ये जानकारी दी थी या नहीं दी थी, ताकि आने वाली सरकार को मालूम हो कि हमारी कूटनीतिक संबंधों को अब दुरुस्त करना पड़ेगा, बहुत कमजोर हो चुके हैं इन पांच सालों में, कि जानकारी ही नहीं दी। और अगर जानकारी दी तो भी बता दें कि हां जानकारी दी थी, ताकि हम अपनी एजेंसीज को दुरुस्त कर सकें। जो आने वाली सरकार है उस पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ जाएगी कि हमारे यहां की जो एजेंसीज हैं हम उनको दुरुस्त कर दें। दोनों में से एक चीज में गड़बड़ है या दोनों ही में गड़बड़ है, बता दें। पांच साल आपने इस देश को इन भगोड़ों के द्वारा बहुत लुटने दिया, यह कर्ज है आपके कंधे पर। आप ये उत्तर दे दीजिए, आने वाली सरकार सब ठीक कर पाएगी, तभी कर पाएगी। <coughs> पार्लियामेंट में 24 जुलाई 2018 को प्रधानमंत्री कार्यालय ने यह एडमिट किया एक उत्तर में, action against Nirav Modi was given to PMO. The first report against Nirav Modi and Mehul Choksi was given to the PMO by Finance Department on 1st March 2018. But Nirav Modi had escaped already on 1st January 2018. यहां से स्पष्ट अपने आप कई चीजें, everything is fitting into the picture. कल मेरी एक कुलीग प्रियंका चतुर्वेदी ने आपको फिर से बताया कि कैसे जेटली जी के बिटिया और दामाद जब सब कुछ सामने आ गया तब वो 24 लाख की फीस उन्होंने लौटा दी और वो वकील बने मेहुल भाई और नीरव चौकसी के। कब शिकायतें अरुण जेटली जी उस वक्त के वित्त मंत्री के पास आ चुकी थी, उसके बाद उनकी बेटी और दामाद वक-, वकालत करने चले गए उनकी, और जब पकड़े जा रहे हैं तो पैसा वापस लौटा रहे हैं। Everything we have our, our answers in these very papers. कौन कौन कहां कहां मिला हुआ है, क्यों इन लोगों को बचाया जा रहा है। कभी कोई सेंट्रल हॉल में जाकर वित्त मंत्री के कान में कुछ बात करके परमिशन लेके लंदन चले जाते हैं सूटकेस भरकर। ये लंदन में ही क्यों चले जाते हैं सब?
ये कारण इसका ये बताएं हमें। जब सब कुछ स्पष्ट है, एक छोटा बच्चा आपको बता देगा कि उसकी राष्ट्रीयता बेल्जियम की है, वहां से चिट्ठी लिखिए, वहां अपनी प्रोसीडिंग शुरू करिए। उसका बिजनेस यूएई में है, वहां प्रोसीडिंग शुरू करिए, वहां तो आप कर भी सकते हैं दोनों देशों में, आप क्यों नहीं कर रहे? एंटीगुआ में कर रहे हैं, छोटा सा देश है, प्रत्यर्पण संधि है नहीं, आप वहां कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं सब? ये हमारे, अब आपको ये सब सर्कुलेट करेंगे प्रेस रिलीज के साथ। ये जो इनका सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन है of the LLP called Reh R E H Ventures LLP. कोई प्रश्न हो तो पूछिए।